उत्तर प्रदेश में BJP के पूर्व मंत्री राजेंद्र प्रताप सिंह उर्फ मोती सिंह ने अपनी सरकार पर ही भ्रष्टाचार के आरोप लगाए हैं। एक समारोह के दौरान वो बोले कि अपने राजनीतिक करियर में उन्होंने तहसील और थाने में जो भ्रष्टाचार देखा है, वो अकल्पनीय है। दावा किया कि आम लोगों का शोषण किया जा रहा है। फ्लो फ्लो में अब सरकार पर ही सवाल उठाने वाले उनके बयान की वीडियो क्लिप सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है। बारह जुलाई को प्रतापगढ़ में मतदाता सम्मान समारोह के दौरान राजेंद्र प्रताप सिंह ने कहा, हमें ये कहने में कोई संकोच नहीं है कि अपने बयालीस साल के राजनीतिक जीवन में तहसील थाने में ऐसा भ्रष्टाचार देखा जिसके बारे में सोचा नहीं सकते थे और न ही देख सकते थे, वो अकल्पनीय है। आज आप मोटरसाइकिल पर जा रहे हैं तो पकड़ लिया जाता है। अगर घर में आपने एक बल्ब ज़्यादा जला लिया तो पुलिस थाने से लुटेरे की तरह लूटा जा रहा है, धमकी दी जा रही है। अपराध न करने पर भी अपराधी बनाया जा रहा है। कोई हाथरस के बाबा नहीं है जो कह रहे हैं कि मेरे पैर की धूल ले जाओ। उन्होंने कहा कि उपस्थित लोगों का अभिनंदन केवल शब्दों से पूरा नहीं होगा, इसकी बजाय भगवा पहनने वाली पार्टी कार्यकर्ताओं का सम्मान किया जाना चाहिए और उनके मुद्दों को सुना जाना चाहिए। राजेंद्र प्रताप सिंह के इस बयान पर समाजवादी पार्टी के चीफ अखिलेश यादव की प्रतिक्रियाएं सामने आई हैं। अखिलेश ने कहा, भाजपा राज में तहसील और थाने के अभूतपूर्व रिकॉर्ड तोड़ भ्रष्टाचार पर भाजपा के लोग ही जब प्रमाण पत्र बांट रहे हैं तो क्या इस अकल्पनीय भाजपाई भ्रष्टाचार पर कार्रवाई करने के लिए और कुछ सबूत चाहिए। अब देखते हैं कि बुलडोजर किस ओर मुड़ता है।